दीदी, ये पीरेड्स क्या होते हैं? पीरेड्स? बताती हूँ, जब लड़कियां 11-12 साल की हो जाती हैं, तो उनके यौनी से हर महिने 3-5 दिन तक थोड़ा-थोड़ा खून निकलता है, इसको पीरेड्स कहते हैं. ओ, खून निकलता है? पर खून क्यों निकलता है? रुको, मैं तुम्हें अच्छे से बताती हूँ. जब लड़कियां बड़ी हो जाती हैं, तो हर महिने उनके अंडाशय से एक अंडानू निकलता है. ये अंडानू अंडवाहिनी से होते हुए गर्भाशय तक पहुँच जाता है. जब एक औरत गर्भधारन करना चाहे, तब ऐसा ही एक अंडानू उनके गर्भाशय में विक्सित होकर बच्चा बन जाता है. होने वाले बच्चे के पोशन के लिए हर महिने गर्भाशय में एक नरम उतक और खून की नई परत बनती है. लेकिन जब तक हम बड़े होकर औरत ना बन जाये तब तक हम बच्चे नहीं करते हैं, है ना? और बच्चे नहीं, तो गर्भाशे को खून और उतक की परत की कोई जरुवत नहीं है इसलिए हर महिने ये परत जड़के यौनी से खून के रूप में बाहर निकल जाती है और इसी को हम पीरेट्स कहते हैं अच्छा, तो क्या मुझे भी पीरेट्स आएंगे? हाँ पिंकी, पीरेट्स तो एक कुद्रती शारेरीक प्रक्रिया है जिससे हर लड़की गुजरती है पीरेट्स आने का मतलब है कि तुम स्वस्थो और तुम्हारा शारीर अच्छे से विक्सित हो रहा है